नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है बंदू के दम पे पड़ोसी मुलक अफगानिस्तान पे तालिबान ने कबजा कर लिया लेकिन वहाँ पे एक बहुत बड़ा सवाल है कि उसका होगा क्या क्या दुनिया उसे इसी रूप में एकसेप्ट करेगी या अफगानिस्तान के लोगों को भुखो मरने के लिए छोड़ दिया जाएगा तालिबान के सामने सबसे बड़ी चुनोती है कि दुनिया उसको एकसेप्ट करे और दुनिया के सामने सबसे बड़ी चुनावती है कि वहां की सरजमी का आतंकवाद के लिए इस्तेमाल ना किया जा और समावेसी सरकार बने जो कि सुरुवाती दौर में तारिबानी समावेसी सरकार बनाने में अस्पल रहे इस मुद्य को लेकर के अलग अलग देशों में कई दौर की बैठके हो चुकी लेकिन अभी कोई नतीजा नहीं निकल पाया कि दुनिया एकसेप्ट करेगी कि नहीं करेगी इसी क्रम में दिल्ली डैलोग के नाम से भारत ने नेस्टे लेबल की दस देशों की एक मीटिंग बुलाई जो दस और ग्यारह नवंबर को दिल्ली में होगी उसकी अधक्षिता करेंगे दिल जो देश के एनस्ते हैं अजीट वाग वो इसमें पाकिस्तान और चीन को भी बुलाया गया था लेकिन पाकिस्तान ने आने से मना कर दिया और सदा बहार दोस्त चीन भी उसी के रास्ते पे है उसने भी पल्टी मार ली हाला कि जो भी देश मंत्रारे को उसने जवाब भेजा है उसमें कारन ब्यस्ता बताया है और ये भी कहा है कि दिल पक्षी मंचुपे वो हालात को लेकर के बादचित करने को तयार है यानि बहुत होसियारी से उसने मना किया इसके बाद रूस, भारत, इरान और किर्गरिस्तान, उजबेकिस्तान समेट आठ देशिस में सामिल होंगे सिर्फ अफगानिस्तान के प्रोसी मुल्क नहीं बलकि मद्धेसिया के देशिस में सामिल हो रहे है इस तरह की बैठक सितंबर 2018 और दिसंबर 2019 में इरान में हो चुकी है भारत में पिछले साल ये बैठक होनी थी लेकिन कुरोना की वज़ा से नहीं हो पाई लिहाजा अब ये होने जा रही है सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि तारीबानी सरकार का क्या किया जाए क्या वहाँ पे समावेसी सरकारू बनाने को तयार है क्या वो इस बात के लिए तयार है कि अपनी सरजमी का इस्तिमाल आतंगबाद के लिए नहीं होने देंगे कि परिस्थितिया जितनी भी बिकट हो लोगों को उनके हाल पे मरने के लिए नहीं छोड़ा जा सकता उस देश के लोगों का क्या कसूर है जिस देश पे तालिबानियों ने बंदू के दम पे कबजा किया हो सभाविक सी बात है जो भी वास्तिक इस्तिती है उसी से मिल करके दुनिया को निपटना है और इसी लिए ये बैठक बुलाई गई है जिसमें कि पाकिस्तान और चिन ने आने से मना कर दिया ये तो रही तालिबान और अफगानिस्तान की बात लेकिन एक बात और है वो ये कि पाकिस्तान जो है इसमें अपने लिए बहुत बड़ा मौका देख रहा है कि अफगानिस्तान में उसके नियंतरवाली सरकार होगी तो वो जो चाहेगा वो करेगा खास तोर से जम्मु कस्मीर को लेकर के भारत को परिसान करने की कोसिस करेगा चुकि चीन पाकिस्तान का दोस्त है और चीन भी भारत को घिरना चाहता है इसलिए उसको भी यही सूप कर रहा है लियाजा पाकिस्तान के हां में हां तरीके से वो भी मिला रहा है अंतराश्टी राजनीत में ऐसा होता है कोई बहुत बड़ी बात नहीं भारत उसे अपने तरीके से निप्टेगा वहराल आठ देश के एनेस से राश्टी सुरक्षा सलाकार कल दिल्ली में मिल रहे हैं फिर वो भारती प्रधान मंत्री नरेद मोदी से भी मिलेंगे बहस होगी बादचित होगी कि क्या किया जाए कैसे समस्या का समधान निकाला जाए लेकिन पाकिस्तान और चीन ने अपने मनसूबे बता दिये कि वो चाहते क्या है क्या कि दुनिया बेसक आतंकवाद को लेकर के ये कहे कि वो इसको बरदास्ट नहीं करेगी लेकिन चीन और पाकिस्तान हमेसा अच्छा तंगवाद, बुरा आपंगवाद देखते रहे हैं। चीन जो है एक तरफ तो सतर्क है कि कहीं ऐसा नहो कि जो उसके देश में मुसलिम समस्याय हैं उसको जो है कहीं तालिबान समर्थन कर दे और दूसरी तरफ ये चाहता है कि तालिबानियों का स बात रख करके भारत की जितनी घेराबंदी कर सके अमेरिका की जितनी घेराबंदी कर सके वो करे तो सब कोई अपने अपने स्वार्त के इसाफ से सोच रहा है देख रहा है इसमें अफगानिस्तान के लोग संकट में फसे हुए तो उन्हें बहुत जादा फर्क नहीं पड़त चलिए देखते हैं कि दो दिन की ये मिटिंग होती है तो उसमें क्या निकलता है रहे नवे खबार देखते रहे इन खबार थैंक ये